साथियों नमस्कार, आज मैं आपके लिए फिर एक नया और यूनिक सा केस लेकर आया हूँ। ये केस है प्रेगनेंसी डायग्नोस का, पीडी का, कि कैसे आप चेकआउट कर सकते हैं कि जो बचिया है वो गाभिन है या फिर नहीं। इसके ऊपर हमारे चैनल पर ढेर सारे वीडियोस हैं, तो आप जाकर उन वीडियोस को भी चेकआउट करें तो आपको प्रॉपर नॉलेज हो जाएगा कि कैसे हम प्रेगनेंसी को डायग्नोस करते हैं। तो साथियों यहाँ पर ये जो बच्चिया है इसको टीका लगाए हुए लगभग नब्बे दिन का समय हो गया है, यानी कि तीस दिन अप्रॉक्सीमेटली इसको टीका लगाए हुए हो सकते हैं। तो जब भी आप प्रेगनेंसी को डायग्नोस करें तो लगभग लगभग तीन महीने वाली को ही चेक करें, ठीक है। उस समय तक क्या होता है कि अगर पशु प्रेग्नेंट है तो बच्चा एक फुटबॉल की आकृति के बराबर जो है वो तैयार हो गया होता है। तो आप इजीली नॉर्मली ईजिली मतलब कि प्रेगनेंसी को डायग्नोस किया जाता है, ठीक है। और अगर आप एक बेहतर प्रैक्टिशनर हैं तो आप तीस दिन की प्रेगनेंसी को भी डायग्नोस कर सकते हैं, लेकिन सबसे अच्छा जो समय है वो तीन महीने का है और तीन महीने में बड़ी आसानी से प्रेगनेंसी को डायग्नोस किया जा सकता है। तो यहाँ पर ये हिफर है थी और इसमें हम चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पर इसका मैं आपको रिज़ल्ट बताऊंगा कि ये प्रेग्नेंट थी या नॉन प्रेग्नेंट थी, इसके बारे में हम आपको जानकारी दे देंगे। और साथियों यहाँ पर प्रेगनेंसी डायग्नोस करते समय हम बहुत सारी ढेर सारी बातों का ध्यान देने की ज़रूरत होती है। सबसे पहले तो रेक्टम के अंदर जब आप हाथ डालते हैं तो पूरा गोबर बाहर निकालना है। उसके बाद सर्विक्स को पकड़ते हुए धीरे धीरे आगे यूट्रस तक जाना है और हॉर्न्स को फील करना है। अगर राइट हॉर्न में ओव्यूलेशन हुआ होगा तो राइट हॉर्न में आपको उभार देखने को मिल जाएगा। अगर लेफ्ट हॉर्न में ओव्यूलेशन हुआ होगा तो लेफ्ट हॉर्न में जो है आपको उभार देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर फुटबॉल की आकृति के समान आपको फील होगा, तो यानी कि पशु जो है वो प्रेग्नेंट है। यहाँ पर आपको जो है वो ब्लैडर का ध्यान भी देना होगा, आपको आइडेंटिफाई करना आना चाहिए कि जो हॉर्न का जो स्ट्रक्चर होगा वो किस तरह का होगा और जो ब्लैडर है वो किस तरह का होगा, ठीक है। तो इसमें आपको अच्छी तरह से आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। और पशु अगर प्रेग्नेंट है तो आपको डायरेक्ट बता देना है, अगर नॉन प्रेग्नेंट है तो भी पशु आपको ओनर को बता देना है। तो ये जो बच्चियाँ थी ये प्रेग्नेंट थी, पॉजिटिव थी, तो इस तरह से आप भी पीडी डायग्नोस कर सकते हैं।